नदी का किनारा था, वहाँ पर एक पेर था, उस बेड़ पर टुवी को रहया और छोटु दोता रहा करते थे, वे दोनों वहाँ कई बरसों से रह रहे थे, अगर कोई पंची वहाँ पर रहना चाता, तो उन्हें इन दोने की अनुमती लेनी पड़ती, ऐसे ने एक दिन जो कवा उड़ती हुई बहाँ पर आई, दोस्तो मैं बड़ी दूर से आहर की दलश में उड़ती हुई यहां आई हूँ, क्या मैं यहां रह सकती हूँ, यो मा सुमियत से पूछा, हाँ तुम ज़रूर रह सकती हो, यहां पर आहर की कोई कमी नहीं, यह सुनकर कवा बहुत खुश हुई और वहां पर एक खोसला बना कर रहने लगी, उन पंचियों ने अंडे दिये, उन में से अपने बचों के बहार निकलने की रहा देखने लगे, कुछ दिनों के बाद एक बुड़ा सा रिंगता हुआ उस पेर के पास आया, और बड़ा ही नीरस हो कर कहने लगा यू मदद की गुहार लगाने लगा, उसकी आवास सुन पंचियों उसके पास आये तुम कौन हो, यहां कैसे आये? पहले उसकी प्यास बुझाते हैं, फिर उससे सवाल करते हैं, इस पर सभी ने हामी भरी, तो वे ने साम की प्यास बुझाई, उसके बाद साम ने कहा मैं आहार की तलाश में बड़ी दूर से आई हूँ, मेरा इस दुनिया में कोही नहीं, इस उमर में अपनी आहार का बंदो बस करने भी में नहीं जा सकती, तुम सब बड़े नेक लगते हो, क्या तुम मेरी मदद करोगे? जो तुम काओ, उसी में थोड़ा मुझे दे दो, मैं कालूंगी, ऐसे मासूमियत से कहा, सारे पंची को उस पर दया आई, ठीक है, तुम यहां पेर के पास अपना बिल बनाकर रहने लगो, हम तुम्हारी सायता करेंगे, सांप ने उनका आभार माना और पेर के पास बिल बनाकर रहने लगा, दिन बीते, पंचियों के कुछ अंडों से पंची बहार निकले थे, वे अपने बचों का बहुत ध्यान रखते थे, सांप के आहर का इंतिजान करते और उससे इसने हसे रहने लगे, एक दिन तेनों पंची आहर की तलाश में बहार निकले, गवरया के बच्चे उसे आवाज लगा कर चिला रहे थे, यह प होसले में पंची और उसकी अंडे देखे, उसका मन बदल गया, भला कितने दिनों तक शाकाहर काती रहूंगी, चिपचाप इन बच्चों को खा कर अपने बिल में जाकर आराम कर लेती हूं, अगर किसी ने पूछा तो कहूंगी मैं तो बोड़ी हूं, मैं तो बिल से बाहर आई ही नहीं, ऐसा सोचकर सांप एक अंडा निगल गया और चुपचाप अपने बिल में चला गया, इस तरह हर रोज एक एक अंडा निकल जाया करूंगी, किसी को पता भी नहीं चलेगा, ये सोचकर सांप अपने बिल में सो गया, कुछ दिर बाद पंची अपना आहार कर वापस लाटी, पर अपने बच्चों को वहां ना पाकर तीनों घबरा गय कि कहां गय होंगे, दोस्त, क्या तुमने देखा है हमारे बच्चों को कौन ले गया, मैं खड़ा बुड़ा, मैं बड़े मुश्किल से बिल से बाहरा पाता हूं, वैसे कुछ देर पहले मैंने के चीखने की आवाज सुनी, पर कितनी देर से कोशिश कर रहा था, तो अब बड़ी मुश्किल से बाहरा पाया हूं, इस तरह सांप ने उनसे जूट कहा, उन तीनों ने सांप की बात को सच माना, कोई हमारे बच्चे और अंडे ले दिया है, यूँ बड़े दुखी होकर कहने लगे, सांप ने उन्हें जूटी सांधुना दी, सांप बड़ी होश्यारी से पंची के बाहर निकलते ही, उनके एक बच्चे और अंडे को खा जाया करता, और चुपचाप अंजान बन कर बि तोनी गोरेया की दोस्त लूसी कबुतर उनसे मिलने आई, और घौसले पर उन्हें ना पाकर, उसने सोचा कि कुछ दिर यूहीं वो सैर करेगी, कुछ दूर आसमान में सैर कर वो वापस उनके घौसले के पास पहुंची, तो अचानुक उसने देखा कि एक सांप उनके दोस दोस्तों की घौसले के पास आकर एक बच्चा और अंडे को खाये जा रहा था, ये सब क्या कर रहा है, ये बात मुझे अपने दोस्तों को बतानी होगी, कुछ समय बाद तोनी गोरेया और छटू दोता वापस लाटे, अपने दोस्त लूसी को वहाँ पाकर दोने खोश हु अरे लूसी तुम कैसे हो, कब आई, सब ठीक है न? मैं तो ठीक हूँ, लेकिन मैं तुम से कुछ कहना चाती हूँ, वो नीचे जो साब है न, वो तुम्हारे बच्चों को खा रहा है, उसकी बाते संतोता ने कहा, क्या तुम यहाँ पर जहर पहला ने आई हो, वो एक बुढ़ा साब है, भला वो रिंगता हुआ पेड़ पर कै कैसे खाएगा? दोस्तु, जूट बोलकर मुझे कुछ मिलने वाला नहीं है, मेरे बात मानो तो ठीक, वरना तुम्हारी मर्जी. यह कहकर कबुतर वहां से उड़ चली, दोनों उसी विशे में सोचने लगते हैं, कुछ देर बात वहां पर कवा आई, उन दोनोंने कवे को सारी बात बताई, अब परिचित के लिए कोई ऐसा कुछ कहे, यह संभव नहीं, मुझे भी उस साम पर कुछ शक्षा हो रहा है, अ अगले दिन अपने बच्चों और अंडों को छुपाकर वे तिनों वहां से निकल गए, बहुत समय के बाद पक्षियां वहां से चले गए, यह जानकर साम रिंगता हुआ पेड चड़ गया, पेड पर पंची और अंडे ना पाकर, यह क्या हुआ होगा, आज न अंडे है न बच्चे, यह यहां पर यूँ बात कर रही थी, अपने साजिश के चलते वे तीनों दूसरे पेड़ से उसे देख रहे थे, देखा, अगर इसे ने अपने बच्चों को मार गाया होगा, तो चील के हाथों इसे मरवा देंगे, और यही सोचकर वे तीनों एक चील के पास ग साप ने उनसे कहा, दोस्तो मुझे इस चील से बचाओ, यह मुझे मार देगी, तुम्हारे पाप का घड़ा भर चुका है, तुमने हमें धोका दिया, हमने तुम्हें रहने के लिए आसरा दिया, और तुम हमारे ही बच्चों को निगल गई, हम सारी सच्चाई जान चुके है, चील अपनी चोंच से उसे चुभा चुभा कर उसको अपना आहार बना कर वहां से उड़कर चली गई, हर किसी को अपने कर्मों की सजा इसे जुनम में भुगतनी होती है, जिसका पाप का घड़ा भर जाता है, उसको उसका बदला मिल ही जाता है, उस दिन से वेती नों शांती से जीने लगे, वो गर्मी के दिन थे, गर्मी के कारण सारे पेड जंगल में सूख गये थे, पेड पर रहे पंचियों की भूग नहीं मिट रही थी, बहुत दूर जाते तभी कुछ मिल पाता था, इतनी मुश्किल घड़ी थी, इसलिए कई पंचियां वहां से निक दोस थे, हमेशा साथ रहना चाते थे, उस पर उन तीनों के बच्चे भी थे, इतनी दूर उन बच्चों को साथ ले जाना बहुत मुश्किल था, उन तकलिफों को जेलते हुए भी वे तीनों वहीं पर रह रहे थे, एक दिन कववे ने कहा, दोस्तों, हम और कितने समय तक यहां पर रहेंगे, एक तरफ बच्चों की भूग, और दूसरी तरफ हम भी तो भूगे हैं, इन दोनों के बीच हम सब पिष्टे जा रहे हैं, अगर हमें कुछ हो गया, तो अपने बच्चे लावारिस हो जाएंगे, मुझे समझ नहीं आता क्या करूं, ये कहते हुए वो बहुत दुखी हो रही थी, दोस्त, जितने दर्ड में तुम हो, हम भी वही दर्ड सहर हैं, फर्क सिर्फ इतना है, हम ये कह नहीं पारें, और तुमने कह दिया है, अगर हम यहां से चले जाएंगे, तो बिच्छड जाएंगे, पर अगर यही रहेंगे, तो अपने बच्चों के मौत की कारण बनेंगे, क्या करें, पर दोस्त, ऐसा क्यों नहीं हो सकता, कि हम तिनों साथ में ही चले, हम तिनों एक तिसरे का सहारा बन सकते हैं ना, हाँ दोस्तों, जहां पर अपना आहार मिले, ऐसे जगर जाना सही होगा, पर बच्चियों की स्थिती अब बहुत दयनी हो रही थी, इसलिए तीनों फिर से इखटे हुए और बहुत दुखी होकर बात कर रहे थे, दोस्तों, और कुछ दिनों तक अगर हम यहां पर रुके, तो हमारे ही बच्चों को मार खाना होगा हमें, और यह में होने नहीं दे सकत इसलिए हमें यहां से जाना होगा। मैं तुम्हें बता दूंगी, ठीक है दोस्त, भूलना मत। ऐसा कहकर कबुतर उड़कर वहां से अपने घौंसले की और चल पड़ी। दोस्तु, तुम सबसे बिचड़कर आज एक साल पूरा हो गया, पर तुम्हारे यादे मुझसे नहीं जाती। जब भी तुम्हें याद करती हूँ, मेरी आखे नम हो जाती है। तुमसे दूर होकर भी तुम्हारी दोस्ती मुझसे कम नहीं हुई है। मुझे पूरा विश्वा से उस भगवान पे हमें जरूर मिलाएगा। हे भगवान, ऐसा कुछ करो कि मैं अपने दोस्तों से फिर से मिलूँ। ये कहकर वो उदास होने लगी। सच्ची दोस्ती कभी खतम नहीं होती, भगवान हमें जरूर मिलाएंगे। यूँ दुखी होकर वो भगवान से जल्दी मिलाने की प्रातना करने लगी। दूसरी और कवा भी कहने लगी। इस तरह वे तीनों अपनी अपनी जगे उदास हो रहे थे। कुछ दिनों बाद चील उरती हुई कभुतर के पास आई। दोस्त दोस्त बहुत अच्छी खबर लेकर आई हूँ। तुम्हारे दोस्ती चुकवे के बारे में मुझे पता चला है। कभुतर के खुशी का ठिकाना नहीं था। उसने कहा। क्या कहा तुमने सच में बहुत अच्छी खबर लाई है। बताओ मेरे दोस्त कवा कहां पर है। ऐसे बताओंगी तो पता नहीं चलेगा। तुम मेरे साथ चलो बताती हूँ। चील के ऐसा कहने पर दोनों उरती हुई कवा के पास निकली। कवे ने जैसे ही कबुदर को देखा वो बहुत खुश हुई। कैसी हो मेरी दोस्त इस पूरे बरस में एक भी ऐसा दिन नहीं था जब मैंने तुम्हें और टोनी को याद न किया हूँ। तुम कैसी हो। तुम्हारे बच्चे कैसे हैं। मैं तुम्हें क्या बताऊं दोस। वहां से बिछडने के बाद मैंने अपने बच्चे के आहर के लिए बहुत धुंडा। फर मुझे कहीं भी आहर नहीं मिला। मेरे बच्चे भूग से तड़प रहे थे। मा होने पर मैं सिर्फ उन्हें ममत ही दे पाई पर उनकी भूग नहीं मिटा पाई। आलात इतने बिगड़ गए कि मेरे दोनों ही बच्चे भूग से मर गए। मैं बहुत फूट फूट कर हुई। उसके बाद इस चील की साहता से मैं बच पाई हूँ। इस तरह लूसी ने बीती सारी बात बताई। उसकी ब मा ये सब। उस नन्हे से चील को कवे को मा बुलाते हुए सुनकर लूसी और चील चौंग गए। ये दोनों मेरे दोस्त है इन्हे नमस्कार करो। उस नन्हे से चील ने सब को नमस्कार किया और मा से करकर खेलने के लिए बाहर चली गई। ये चील तुम्हारी बच्ची त जा रहा हूँ मैं आपको छोड़ कर दूर जा रहा हूँ मा यूं वो रोए जा रहा था तुमेह कुछ नहीं होगा बेटा मैं तुमेह जाने नहीं दूंगी ऐसे वो उसे धीरजदे ही रही थी पर वो चल बसी दोस्त मैं जानती हूँ तुम इस समय बहुत दुखी हो और मेरा ये पूछना बहुत गलत होगा उस चील ने अपने बच्चे के लिए मेरे मरे हुए कवे को पूछा ताकि वो उसकी भूख मिटा सके मैं उसे कुछ ने कह पाई मैंने दिल पर पद्धर रखकर अपने बच्चे को सौंप दिया मेरा बच्चा किसी बच्चे की भूख मिटाने वाला था शायद ऐसा किसी माने नहीं किया होगा पर चील ने मुझे धन्यवाद कहा और मेरे मरे बच्चे को ले गई चील ने अपने बच्चे की तो भूख मिटा दी पर वो खुद भूखी रही अपने बच्चे की भूख मिटाने पर खुश होकर उसने अपना देहत्याग दिया मैं जब अपने आहार के रे निकली थी तब रोती हुई उस नन्हे चील को मैंने देखा जब मुझे सच्चाई का पता चला तो मैंने उस चील के बच्चे को अपना लिया इतनी बड़ी होनी के बाद भी उस चील की बुद्धी अभी तक मंध ही है वो छोटे बच्चे जैसी ही है इस तरह बिती सारी बात बता कर वो दुखी हुए जा रही थी उसकी बाते सुन तुमने बहुत नई काम किया है पूरी दुनिया में ऐसा किसी मान नहीं किया होगा तुने जो किया वो सही है या गलत ये फैसला भगवान पर छोड़ते हैं यूँ जब वो बात कर रहते आस्मान में टोनी को रहया बच्चों के साथ उड़ती हुए उन्हें देखकर वहां आती है दोस्तों कितना समय हो गया तुम सबको देखकर आज मेरे किसमत तो चमक गई ये कहकर वो खुशिस से सभी के गले लगती है ये दोनों मेरे बच्चे हैं वहां से निकलने के बाद हमें एक जगब बहुत अच्छा आहर मिला हम सब खुश है पर तुम दोनों की कमी हमेशो खलती थी इस तरह पुरानी बाते याद कर वे सभी बहुत दुखी हो रहे थे पूरे एक बरिस बात सभी मिल गये थे इसलिए सब बहुत खुश थे